महाराणी जिंदकोर ए ओही महाराणी सी जीदे बुल्लांदी मुस्कराहट कदे शेरे पंजाब माराजा रंजीत सिंग ले जीवन अम्रत सी जीदे मत्य दी एक त्योडी अगे हजारा सूर में दियां कमाना चोक जाया कर दियां सन जीदा एक हंजु तर्ती दे डिग पवे तब पुचाला जन्दा सी पर अज नाओ दे हस्याच ओ करामाच सी ते नाओ दे हंजुआच ओ तसीर हंजुआँ दो मुलसदा इक को जै नहीं रिंदा कदी ये मोतियां तो भी महंगे हो जन्दे हं ते कदी इनन दी कीमत त्रेल दीयां भूंदा तो भी काट हो जन्दी है विदेशी साजशा ते अपने दियां कितियां गदारियां कारण अज एशिया दी सबतो बड़ी हकूमत दी मालकन दर दर दियां ठोकरा खाननू मजबूर हो गई सी खाल सा राज दी इस अंतिम मारानी दी दुखा परी दास्तान ब्यान करनवाली जीवनी दा पहला पाग अपलोड करन दे लगबग 9 महीने बाद फाइनली अद दूसरा पाट तो अड़े सामने हाजर है पर ये दूसरा पाग उन विच एनी देरी क्यों दरहसल दूसरा पाग त्यार तो दो नाल दी नाली हो गया सी पर कई वर हुंदा एंज है के कई किताबा ते दस्तावेज फुरोलन तो बाद अपने वलो रिसर्च पूरी करके विडियो बनोना शुरू कर दी दा है पर फेर किताबा फ्रोल दे फ्रोल दे कोई इदन दा तत सामने आ जन्दा है के जापदा है नहीं हाजे रिसर्च पूरी नहीं होई कुझ ना कुझ ता बाकी जरूर है ते फेर बास सिर्फ हाजरी जी परनली वीडियो बना देना एस गल तो मन नू तसली जी नी हुंदी सो फाइनली दूसरा पार्ट तो अड़े सामने हाजर है पिशले वीडियो वीच अपवे कैसी के अंग्रेज हाकमा दी कैद चुनो आर्दे के ले चो पजणतो बाद मार अनी जिन्द कोर ते उनना देकदा सी गोंती नू फोज़ा वलो जंगल वीच की रापा आलेया जानता है मार अनी ते गोंती दूवे एक चार दे उले लोक के बैठ जानतीया हन राद दा समा सी जगदिया मशला हौली हौली नेडे उन्दिया जापरीया सन फोज़दा केरा छोटा हुन्दा जा रहा सी फोज़दा केरा उनना तो मसा कुछ मरले दूर ही रह गया सी लगदा सी के दो में शेती ही गिरुफतार हो जान गिया पर उसे समय जिंदगी दे हर मोड़ते दगा देन वाली किसमत ने इस वार पता नी केवे जिंदा दी बाँ फड़ लई उसी समय एक तगडे चखडने इलाके नू केहर लिया जोरदार मीवरन लग पया इन नवे उबरे हलाता करन फोजान दी तलाशी मुहिम थोड़ी मठी पह गई ते जिंदा ते गोमती मोके दा फाइदा चके के रह चो निकलन विच कामियाब हो गया एसी तरह निपाल दे रस्ते तुरदे तुरदे एक दिन होर लंग गया दोमे ठके बुरी तरह चूर हो गया सन्दोमा दे पैर शाले ते जखमानल विन्ने होई सन्द रात पहनते अराम करन ली ओ दोमे एक गुफा विच वड़ गया ओस गुफा विच निर्मल परकाश नाम दा एक सादू रेंदा सी दो ओप्रियां जनानियानू गुफा विच वड़दा वेक सादू ने चौंक के सवाल किता कौन हो तुसी असी दो फुकीर निया हाँ चाड़ा बेलियां च सेर लुकोंदियाने तो अडिग गुफा दा आसरा लिया है असी तेन दिना तो पुखियां हाँ सादू कुझ खान नू दिता जावे सादू जानदा सी कि ये जवाब सही नहीं है पर फेर विउस ने पुखियां दा टेड़ पर ना पहलना जादा जरूरी समझया सादू ने अपने चोड़े चोगाड के कुझ जंगली फल ते कुझ पुझे होए शोले उन्हानू खान नू दिते अपनी चीपीच गंदक द्रियादा पाणी लिया के उन्हान नू पीण नू दिता उदासी सादू जित्थे रेंदे हन ओते अगनी देख कुण जिरूर हुन्दा है सादू ने कुंड फरोल के उत्ते दोते लकडा रखके आगी सेकन दा इंतजाम भी कर दिता हुन सादू ने एक वार फेर सवाल किता कौन हो तुसी जवाब देन दिता अगो माराणी ने उन्ना तो ही पुछलिया सादू माराज पहला तुसी दसो कौन हो असी फेर ही अपनी असलियत दस पावां गिया सादू ने जवाब दिता मैं कोई जमंदरू साद नहीं नगर उमो के जिला से आलकोट देख चंगे तगडे जिमिदार परवार दी जमपल है मेरी जवानी विले शेरे पंजाब माराज रिंजीज सिंग दी फोज दा सिपाई रहा हां सादू ने बड़े मान नल से रुचा करके एगल कही क्योंके रिंजीज सिंग माराज होन दे नालनल कौम दा अग्गू वी सी लोग ओदे नल जोड़के मान मेसूस कर दे सन पर माराज रिंजीज सिंग दा नाम सुनके जिंदा दिया अखाँ पर आईया उसने कहा सादू माराज जे तुसी जमंदरू सादू नहीं ता असी वी जमंदरू फकीर नहीं नहीं हा जेडे माराज दी फोज दे तुसी सिपाई रहे हो उसे राजे दी अखीली राणी दिलीप कौ दी मा, मारी जिन्द को और हा में एह सुणके सादू दीयां पुबा निकल गिया जिन्दा दे मुहों सारी दोक्परिदास्ता सुननतो बाद मारी दे कदमा विच सर्द अरके सादू ने कहा महाराणी जी मेरा सरीर बिर्द हो चुक्या है मैं तलवार लेके दुश्मन दा मुकाबला ता नी कर सक्दा मेरे लिए होर कोई सेवा होवे ता जरूर दस्यो महाराणी ने कहा सादू महराज असी निपाल वल जा रिया है पर रा नी जान दिया हो सके था सन नो निपाल ही पुचा आओ ए दोवे निपाल क्यों जा रिया है सन एस गल्दा जिकर आप आप डिटेल विच पिछले वीडियो विच कर चुके है सादू ने मंग मगा के दोवा बीबियानों भी पगवे कपड़े पवा के उना दा पेस पदल दिता हथा विच दोमा दे चीपिया पड़ा देती है ते फेरो तिन्ने निपाल दे रहे पह गए होली होली पेंडा ते कर देया ओ निपाल वाल वद दे जा रही सन निपाल दे लाके विच वसाकते दिना विच भी पोज नी ठंड उन दी है हाजे और नेपाल दी हद विच वड़ी सन के सादू नो डबल निमोनिया हो गया सौन सान पहाडी लगे विच दूर दूर तक इलाज दा कोई सादन नहीं सी सादू मसा दोग कंट्या ची अगली दुनिया दा वसी हो गया जिन्दा दे माडे पाग एक वार फिर उसनो दगा दे गए दोवे जनिया सादू दे सराने बैठके खूब रोईया जद सुर्थ संबली ता गोमती मील दो मील तक गेड़ा मार की आई के कोई लोकल बंदा मिल जावे ता एस सादू दे संसकार दा कोई हिला करिये ते फिर अपने रा पईये हजे गोमती वापस मुड़ी ही सी के चार कोड़ सवार सिपाही उत्थों दी लंगे जदो ना दो बीबिये नो एक लाश दे सराने बैके रूंदे विख्या ता ओ रुख गए एक कोड़ सवार ने पुच्या कोण हो तुसी जिन्दा सोची पह गई के शाही कोड़ सवार लग दे हन जे सच दस देवा ता खोरे कोई रा पा दे हन जदो जिन्दा ने अपनी असलियत दसी ता तेने सिपाही ता ओती रोग गए ते एक कोड़ आप जाके वापस मुड़ गया ते निपाल दे राजे राणा जंग बहादर दे तंबुगों विच जा पुझा जो कुझ चारक मील दूर सन राणा जंग बहादूर काट मंडू तुए थे कुछ दिन शिकार के डन ली आया होया सी खबर मिलन ते जंग बहादूर ने एक पाल की ते कुझ सिपाही पे जे जिनन ने मोके दे ही लकणा वड़के सादू दा ससकार की ता ते फिर मार आणी जिन्दा अते गोंती नू पाल की विच बठाके सित्कार सी तंबुगों वन ले आये एशिया दे सब्तो ताकतवर हुकूमत दी मालकार मार आणी जिन्दकोर ने पाठिया लीरा विच चोली आठिके जंग बहादूर तो पना मंगी अईने सालना बाद वी जंग बहादूर दे मन विच मार आजर रंजी सिंग दे उच्चे गिरदार ली सम्मान ब्रकरार सी पुतर प्राप्ती दा ते सब्तो वड़ा दुन्यावी दोख है पुतर दे विचोड़े दा ओंवरजा डिली शीनला ओंग एस पिता दे प्रामादी मौत तो बाद मारज दिलीप सिंग सिर्फ नो साल दी उमर विछी तकता वारस बन गया सी। विच कई कई कतल होएं। दौलत अंग्रेज दर्बार विट पैर पसार चुके सन गदार डोगरे प्रावने अंग्रेजानाल राल के माराणी ते उसदे पुतर नूँ वक्वा करन दी साजिश राच लई सी क्योंकि उन्हों पता सी के जे दिलीप सिंग अपनी मांदी शत्रशाम विच ही वड़ा होया ता ओस दे राच समण तो बाद साठे वास्ते कोई मुक्वा नी बचूगा ओ माराजा दिलीप सिंग नू शिकार खेड़न ली शाला मार दे बागावन ले गई ते मगरो माराणी जिंद का उलनू नजर बंद कर दिता अगले दिन जिदो बालक दिलीप सिंग वापस आया ते मादा मुक्विकर नू ना मिलिया ता बड़ा कुरलाया रो रो के बेहोशी हो गया दरबार दे सबतो वड़े अंग्रेज अफसर हैंरी लॉरेंस नू बलाया गया डाक्टर भी सदे गए हैंरी लॉरेंस ने क्या के माराजा तुसी रो ना लंदन दी माराणी क्वीन वि दिलीब मां दे विशोड़े विच दिनों दिन सुक दा गया। कदी मां जिंदा खिटोने मिठाईयां दे सुक सांदिये चिठियां पेज़ दिया कर दी सी। पर दो तेन महीने बाद जालमा ने ओवी बंद करा दितिया। मनों विग्यान दे महरां दे एक पूरी टीम लाके दिलीब दे चारे पासे एहोजा वातावरन सिर्जा गया। क्यों सोड़ा साल दा होन तक राज दखित अपनी मां ते सिखी बारे सब कुछ ही पुल जावे। उसनों पंजाब चो कड़ पढ़न ली फतेपुर सिकरी पेज सारी सिख्या इसाई मत दे उनसार दिती गई सारे सिख सेवादार हटा के उनने दी था दे इसाई सेवादार रख दिते गई कुछ समय बादी इस दा असर दिखन लग पया। दिलीब ने अपने गजगज लम्मे केस कतल करवा दिते एक गोर्यां दे लई एक वड़ी जेत स सुनने दे बक्से विच एक एस मारानी विक्टोरिया नू लंदन तोफे वजो पे जे गए। मचफट गबरू दिलीब सेंग अपने तेन लख दे तगड़े जेव घर्तिनों अपनी मन मर्जियां मताबक वरतन लग पया। दस साल दी उमर भी कोई उमर हुन दी है। कलकते दे बंदरगातों जहाच चड़ा के युरोब दी सेरते पेज दिता गया। एथे युरोब विच रह के उसने तेन चार साल रज के काम वासना दे विलास्ता दे नजारे माने। पर कुछ समय बाद बीना मकसद दा जीवन वी बंदे नू गुलामी वरका लगन लग प से जदो विपदा पवे ओदों देश कों परिवारते मां पयो यादों दे हन। उस ते मनविच अपना राज वापस लेंड दियां। अपनी मानों मिलन दियां इच्छावा उफान खान लग बियां। एक अंग्रेश सेवक जो सालां तो दिलीप दे नाल सी ते उस दा हमद से तुर लेल अपनी मां दे बारे पता खरन दी बेन्थी मेंटे किति को सेवक पार्त तो ओन वाले हर मुसाफिर्तों मारा नीं जिंदा बारे पतार कर दा त्रन जिंदा पतार कर्दे कोई सालख़ंड लंग गया। पता लगन दे सेवक ने मारारा जिब सिंग् wellbeing स्टित या हड़ा तो मास जा चुक्या है ओ सोटी दे सहारे ही उठ दी है ते चल दी है मां बारे पता लगन ते दिलीब दा जी किता कि ओ ओड के अपनी मां दे कोल चला जावे पर पैरज पैयां जंजीरा गे ओदी वार नी चल दी सी उसने मारानी विक्टोरिया तो इजाज़त मंगी पर मारानी ने हाना की ती दिलीब तरले करदा रहा कोई एक साल तक तरले करदा रहा पर मारानी दे देलता जिमें पत्थर दा बने आसी आखरकार इजाजत मिल गई पर एक शर्त ते कियो पार्त दे किसे होल सुबे विच मिल सकते हन पंजाब विच नहीं दिलीब ने अपने ओनदा सुनेहा चाट अपनी मावल पे जया एदर विश्णु मती द्रियादे कंडे बैठी मारा नी जिन्दा अपनी गोली नाल गल्ला कर रही है गोमती में हुनता अपने बच्चे नू मिलन दी आस्वी अपने दलविचो कर दिती है ओहन कोई बच्चा निर्या होना पूरी समझ बोजवाला गबरू जवान बन गया होना विलाथ दिया जनानिया जादू कर निया हन उनना दलीब दे मन विचो मेरी याद कर दिती होगी हजे गला चली रही हैं सन के एक सिपाही दलीब दी चिठी लेके हाजर हुनदा है लगबग एक साल विच वख वक हत्ताँ चों हूंदी होई ए चिठी मारानी को पॉंची सी इलन दी तरीक ते थां चिठी वीच दस्सी होई सी मारानी ने राना जंग बहादर तो जान दी इजाजत मंगी जंग बहादर इने साल मारानी जिंदानू मोटीपेंशन दिनदे दिनदे आक चुक्या सी ते ओ पिछ्छा चुड़ोना चोंदा सी। उसने शर्त रख दिती के जे जिन्दा एक वार निपाल दी हद चो बार चली गई ता मुड़के उसनू पना नी दिती जाओगी। जे किते होर आस्रा ना मिलदा ता जिन्दा किते जन्दी। उसन अप विक कोर अंधकार में ही लग रहा सी। पर पुत्तर नू मिलन दी लाल सा इनना सब गलांते पारी पैगई। उतर दिलीब जद कलकते पहुंचया ता उसनू पता लगा के मानू ओंच जे तेन दिन लगण गे। उस तो रिया ना गया ते अगले दिनो राणी गन जा गया। इस दन माने ओना सी ओ तड़के ही ना आतो के शड़कते जा खलोता। खलोते खलोते दपैर पैगई। आकर दूरों एक छोटा जे काफला ओंदा विखाई दिता ता उंप अजिके काफले दे कोल जा पोंचया। जिन्दा पालकी चो उतरी ता दिलीब इंज उसनू जाके गले लग गया। जिवे ओं हजे वी दस साल दा बच्चा ही होवे। माने वी उसनू बावाव विच कोट लया। अपणिया अख़्ाँ दे जोट चले जान दा दोख जिन्दा नू सब तो वद अज हो रहा सी। के एन्ने सालना बाद मिलनते हो परीजवानी विच खड़े अपने पुतर दा मोखनी वेख पा रही सी। एस लिव अपने हथानल टो के अपने पुतर दी सूर्त दा अंदाजा ला रही सी। पर एस दोरान कुझ एहोजा मैसूस होया के जिन्दा दियां तड़कना वद गिया। उसनू कुझ अंचाहया वाप्रिया होन दा डर्स तोन लग पया। हिम्मद करके जिन्दा ने अपने पुतर दे सरते हाथ पे रहा ता उस दे पैराहेटो जमीन निकल गई। चाटी ही उसने दलीब नू तका मार के अपने तो धूर कर दिता। सालना बाद पुतर नू मिलन दी खुशी होन दोख विच बदल गई सी। केंदी पुतरा तू आ की गिता। जिदन मेरा पती मेनू छटके गया सी ओधन में अंदरो टुटी नहीं सा। जदो मेरा सारा राजपाट खोले आ गया। मैं दरदर दिया ठोकना खा दिया। ओधो भी मैं अपनी हार नहीं सी मननी। पर अज तेरे एस पेस कारण मैं गोर्या अग्या अपने अपनू हारया मैसूस कर रही है। दूर हो जा मेरे कोलो। दिलीप रोंदा होया अपने मादे कदमा विच देग गया। कहन लगा माँ ए सब कुछ तेरे विचोड़े कारण ही वापरया है। मैं वादा करदा है के दबारा सिकीस रूपता अरन करूंगा। तुमें नू एंज अपने तो दूर ना करूं। जिंदा रूवी मैसूस होया के दिलीप तो दो बच्चा सी एक सूर एदा नहीं हला तांदा है। दोमें मापुत तेनमें ही ने कलकत्ता विच कठे रहे। अडेली ठीक नहीं। उसी समय माराज दिलीप नू वापस ब्लोंदा ओडर जारी हो गया। जिदो गोरे अफसर सुनेहा लेके आये ता दिलीप ने मानू कहा। मा मैंनू जाना पाऊगा। जे मैं ना गल मनी ता लेंडन विच में काफी जाइदा ख्रीदी है। जब तो हो जाऊगी। मेरा स्राना खर्च भी बंदकार देनगे। रहेंड मेंनू किसे ने फेर भी नी देना। जे आप ना गया ता तकेनाल गृफ्तार करके ले जानगे। क्योंना तुसी भी मेरे नाल ही लेंडन चलो। मैं हुन तो अडेबी ना होर नी रह सकता। सो दिलीप अपनी मान वी अपनी नाल ही लेंडन लेंगया। जद ओ दोवें वापस लेंडन पहुंचे ता दिलीप दे सबाविच आए फरक नू उत्थों दे हाकमा ने वी मैसूस कीता। ओदे तेवरा चो हुन महाराजयां दी चलक मिल दी सी। उसने केस वापस रख ले सन। ए सब महाराणी जिन्दा दी संगत दा असर सी। महाराणी जिन्दा ने दिलीप नू उस दिया निजी जाएदा दा बारे वी दस्या। जीना दे पंजाब दे तकता पल्ट दा कोई असर नई सी पैना। केहा जन्दा है के सैसत दाना दा देल नी हुन्दा। सिर्फ दिमाग हुन्दा है। ए सारे बदला वेखन तो बाद ओना ने लंदन वीच वी दोवे मापुत्ता नू कठे नी रेंड दिता। दोवें एकको शेर वीच रेंदे हुईवी सत मील दी दूरी ते रेंदे सन। ते मारा नी विक्टोरिया दी इजाज़त तो भी ना मिलनी सी सकदे। जिगर दे टोटे नाल दुबारा प्या विचोडा जिन्दा तो बरदास्ट ना होया। तिव अपने अंतिम सहावल तोर पई। जन्दी वार वो अपने पुत्तर नू मिलना चोंदी सी पर क्वीन विक्टोरिया ने दलीप नू मिलन दी इजाज़त ना दिती। जिन्दा ऐसी तरह उखड़ दे सहानाल अपने पुत्तर दी उडिक कर दी रही। मौत ओंदी ते उसदा भुआ खड़का के पुठी मढ़ जन्दी। आकर कार जदो गोर्या नू यकीन हो गया के जिन्दा दे बस कुछ अखीर ले कंटे ही बचे हन। उदो जाके दिलीब नू मिलन दी इजाज़त दिती गई। करके पुठा मुड़े आवे। दिलीब अपनी मादी लाश लेके जहाज रही चल पया। हाजे व बंदरगा ते उत्रया ही सी के सिपाईया ने उसनू केर लेया। कैंदे नवे ओडर आये हन महारा नी वलो। तुसी पंजाब नी जा सकते। दिलीब बड़ा दुखी होया, बड़े तरले कीते। पर सिपाही ता आप हुकम दे पबंद सन। आखरकार नर्मदा नदी दे कनारे मादा ससकार कीता। उस दे रिखवाले वापस जाननू काले पह रही सन। हाजे अंगारे चंगीतरा ठंडे भी नहीं पही सन। के उसनू फल चुगने पहे। ते अस्तियां वापस लाके लंडन आ गया। एस तों बाद 1903 विच माराजा दिलीप सिंग दी ती। बेंबा दिलीप सिंग ने ए अस्तियां पंजाब लजाके माराजा रंजीश सिंग दे कोल ही माराणी जिन्दा दी समाद बनाई। माराजा दिलीप सिंग ने 1986 विच लंडन विके कुछ सिक फोजिया तो अमरत पान करके संपूरन सिक्की सिरूपतार न कीता ते अपनी मादी अंतिम इच्छा पूरी कीती। दुखा दी पंड सेरते रखके एस जहान तो तुरी महाराणी जिन्दा नू शायद इसनाल थोड़ी राहत मिली होगी। विडियो नू लाइक करके अगे वत वाद शेर जरूर करे हो ता जो साथी नवी पीडी तक अपने पंड़ाब दा इतहास पोंच सके। दूसरे तो चैनल सस्क्राइब करों लित वाड़ा बहुत बहुत तानवाद ते जान तो पहला कमेट बोक्स विच वाईगुर जी लेक्के अपनी हाजरी जरूर लवा दियो वाईगुर जी का खाल सा वाईगुर जी की फते।